दोस्तो चना, कपास, सोया बिन, मूंग, उडद, बैंगन, टमाटर, मेर्च, फुलगोबी, पत्तागोबी, मतर, मसूर, अंगूर, भिंडी, चाय, मक्का, आदी फसलों में किटकों का बड़े पहिमाने में प्रादुर्बाव देखने मिलता है किटकों की बात करें तो बोलवर, अफिडस, फ्रुट बोरर, लिप बोरर, सपेद मक्की, स्टेम बोरर, पिंग स्पोर्ट, लिप होपर, छोटे बड़े सहस की इल्लिया, इन परजातियों के किटकों का प्रादुर्बाव फसल में ज़्यादातर देखने मिलता है अगर हम बात करें पत्तागोबी, फुलगोबी, बैंगन जैसी सब जोपर एक बार स्प्रे करने से कुछ नहीं होता इन फसलों पर 10 से 15 दिनों के अंतराल में स्प्रे करते रहना होता है दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि इन सभी किटकों का सपाया करने वाला नमबर वन भरोसे मन किटनाशक के बारे में जिसका स्प्रे करने से किटकों का एकी स्प्रे में सपाया कर देगा जिहां दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ इमामेक्टिंग बेंजोएट 5% SG कितनाशक के बारे में दोस्तो इमामेक्टिंग बेंजोएट एक नॉन सिस्टेमिक और कॉंटेक कितनाशक है इमामेक्टिंग बेंजोएट के बारे में बात करें तो है 100% पानी में गुलनशिल है और साती में दानेदार कितनाशक है जो कम मातरा में प्रियोग में लाया जाता है इमामेक्टिंग बेंजोएट की बात करें तो यह एक दुसरे कितनाशक जैसे फ्रोपेनोफास हो गया, साइपर मेतरिन हो गया, अलफा मेतरिन हो गया, कुईनालफोस हो गया इसके जैसे आदी किटक नाशक में मिलाकर आप इसका स्प्रयोग कर सकते है इमामेक्टिम बेंजोएट एक परियावरनी ये दुष्टिकों से सबसे अच्छा किटनाशक माना जाता है इसके इस्तमाल से परियावरन में कोई भी हानी नहीं होती और ये लाबदायक किटकों के लिए एक सुरक्षित किटनाशक माना जाता है लाबदायक किटकों के लिए मतलब मदुमक्खिया जो इसे जो किटक होते इसके लिए लाबदायक होता है ये उपर किसी भी तरीके का काम नहीं करता है उन्हें जिन्दा रखता है इमाम एक्टिंग बेंजोएट एक शक्तिशाली ट्रांसमिनार किट नाशक है जिससे पत्तियों के नीचे छुपे होए किटकों को नाश करने में कारगर साबित होता है इमामेक्टिंग बेंजोईट किटको को संपर्क में आने पर किटको को खाना पिना बंद कर देता है यह किटको के नर्वस सिस्टम को डेमेज कर उनकी मांस पेशों में संकुचन पैदा करता है जिससे किटको का नाश हो जाता है अगर हम इसके डोज की बात करें तो 15 लिटर चार्जिंग पंप के लिए आप 8 ग्रैम इसका इस्तमाल कर सकते है अगर परती एकड के बारे में हम बात करें तो 200 लिटर पानी में 90-100 ग्रैम इमामेक्टिंग बेंजोईट का चड़गाव करना चाहिए अगर इसके हम रिजल्ट टाइम की बात करें तो ये एक बार स्प्रे करने से 10-12 दिनों तक ये काम करने में सक्षम है